हाई फ्रेंड्स मैं कुशू मेरे चैनल में आपका पहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको मक्के की रोटी बनाना बताऊंगी मक्के की रोटी बनाने के लिए हमने एक बावल मक्के का अटा ले लिया है आधा चम्मस नमक और आधा गलास गरम पानी मक्के काटा हमने इस थाली में डाल लिया है अब इसमें आधा चम्मस नमक अड़ करेंगे और थोड़ा थोड़ा गरम पानी डालेंगे इसमें और इस बड़े चम्मा से इसे गूथ लेंगे इस तरह से मिक्स कर लेंगे पानी गरम था इसलिए हमने चम्मा से मिक्स कर लिया अब इसे हाथ हेलें से गूथ लेंगे इस तरह से इस आटे को दिखने अच्छी ताइए इस तरह से मसलेंगे इतनी अच्छी रोटी बनेगे अब हमने इसका सो प्रांटा तयार कर लिया है अब रोटी बनाना स्टार्ट करेंगे अब हाथ में थोड़ा सांटा लगाएंगे और इस तरह से बना लेंगे अब रोटी को हमने बना लिया है तब अच्छी तरह से गरम करके इस पर घी लगा लेंगे तब रोटी को डालेंगे हमने इसे सर्व तरफ से पावने से सुडा लिया है अब इसे पर लटेंगे अब इस पर घी लगाएंगे अब रोटी तयार है अब इसे नितार लेंगे इस तरह से रोटी बनाने से पहले हर बार हम पानी रखाके जोई को मसल लेंगे तब रोटी को बना लेंगे अब इसकर आएंगे इसली रोटी बढ़िया बनती है अ कि अले अ हम इस तरह से भी बना सकते हैं झाल झाल अब इस तरह से हमें हाथ से बढ़ा लिया है अब इससे पलट देंगे अब इसमें जूर आएंगे अब इसमें पानी लगा कि इसे मसल लेंगे अब लोई को इस तरह से बना के इसे हथेली से बड़ी कर लेंगे अब दूसरी तरह से हम बनाना बताएंगे थोड़ा सा घीव लगाएंगे श्कालिशनी से इस अब दो दूसरी विए पाएंगे आएंगे इसे बनाना बताएंगे अधर हाग चिना बने वाप इस तरह की बना केंगे अभी से पनाटेंगे अब यह मक्य की रोटी तयार है हमने सर्जो का साग भी बना लिया है इसके साथ है बहुत ट्रेस्टी लगता है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आई होप एह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा वीडियो देखनी के लिए धन्यबाद झाल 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 झाल